तो आज हम जो Sleeve design रेडी करने वाले हैं उसे हम readymade dori और pearl के साथ रेडी करेंगे। इसके लिए मैं सबसे पहले स्लीव्स को कट कर लेना है। तो मैंने यहाँ स्लीव्स की लंबाई लगभग 16 इंच रखी है और अब हमें यहाँ अपने फैब्रिक से ही मैच करता हुआ readymade dori लेनी है और मैंने यहाँ मीडियम साइज़ में वाइट कलर का pearl लिया है। तो हमें यहाँ pearl को एक एक करके डोरी के अंदर डालना है। तो इसके लिए हम सबसे पहले डोरी के जो किनारे हैं उसे हम हल्का सा जलाते हुए इस तरीके से गोल कर लेंगे, जिससे कि ये हमारे जो pearl है वो आसानी से डोरी के अंदर जा सके। और देखिए इस तरीके से हम यहाँ एक एक करके अपने सभी पर्ल्स को डोरी के अंदर डालते जाएंगे। देखिए कुछ ऐसे। और design को रेडी करने के लिए हमें जितनी भी पर्ल्स की ज़रूरत होगी एक एक करके हम इसी तरीके से इसे डोरी के अंदर डालते जाएंगे। और सभी पर्ल्स को डोरी के अंदर डालने के बाद अब हम एक pearl को देखिए इस तरीके से आगे की तरफ लाएंगे और डोरी को लगभग 3.5 इंच की लंबाई में हमें इसे कट कर लेना है। और इसी तरीके से हम एक एक करके सभी पर्ल्स को आगे की तरफ लाते जाएंगे और डोरी को देखिए इस तरीके से छोटे-छोटे पीसेस में कट करके इसे यहाँ साइड में रख लेंगे। और अब हमें यहाँ एक कपड़े का टुकड़ा लेना है जिसकी रॉन्ग साइड पर हम देखिए इस तरीके से पेस्टिंग पेपर को अच्छे से चिपका लेंगे। तो मैंने यहाँ पेस्टिंग पेपर की लंबाई अपने स्लीव्स के मोहरी के बराबर ही रखी है और इसकी चौड़ाई मैंने यहाँ 2 इंच ली है। तो हम इसके किनारों को देखिए इस तरीके से अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए इस पर हल्का हल्का चौक से निशान लगा लेंगे इसके सीधी तरफ। और अब हमने जो यहाँ डोरी को कट करके रखा है उसे हम बीच में से फोल्ड करते हुए जो हमारा pearl है उसे हम बिल्कुल डोरी के बीचों बीच रखेंगे। और देखिए इस तरीके से हम इसे फैब्रिक पर रखते हुए इस पर सिलाई लगाएंगे। तो हम यहाँ आगे की तरफ से फैब्रिक को लगभग 2 इंच खाली रखेंगे, उसके बाद ही हम डोरी को रखना स्टार्ट करेंगे और इस पर सिलाई लगाएंगे। तो हमें ये सिलाई बिल्कुल चौक वाले निशान पर ही लगानी है जो हमने फैब्रिक को फोल्ड करते हुए इसकी सीधी तरफ लगाई है। और इसी तरीके से हमें यहाँ थोड़ी-थोड़ी दूरी पर अपने डोरी को फोल्ड करते हुए रखते जाना है और इस पर सिलाई लगाते जानी है। तो मैं यहाँ लगभग डोरी के बीच में एक एक इंच की गैपिंग रख रही हूँ, आप चाहें तो इससे कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। और इस तरीके से हमें अपने पूरे फैब्रिक पर डोरी को अच्छे से रखते जाना है और उस पर सिलाई लगाते जानी है। देखिए इस तरीके से। और अब हम इसके दूसरी तरफ के किनारों को देखिए इस तरीके से बिल्कुल पेस्टिंग पेपर के साथ साथ ही अच्छे से फोल्ड करते हुए इस पर हम एक सीधी सिलाई लगा लेंगे। और सिलाई कंप्लीट करने के बाद अब हम यहाँ बिल्कुल इसी के बराबर एक और फैब्रिक का टुकड़ा लेंगे और दोनों की राइट साइड को मिलाते हुए हमें इस पर सिलाई लगानी है। तो हमें ये सिलाई बिल्कुल पेस्टिंग पेपर के साथ साथ ही लगानी है। तो हमें यह दोनों फैब्रिक को अच्छे से बराबर करते हुए रखना है और बिल्कुल पेस्टिंग पेपर के साथ साथ ही इस पर सिलाई लगा लेनी है।
और सिलाई कंप्लीट करने के बाद अब हम यहाँ पीछे वाले फैब्रिक को आगे की तरफ ले आएंगे। इससे जो हमारा डोरी वाला हिस्सा है वो देखिए इस तरीके से आगे की तरफ आ जाएगा। तो हम यहाँ जब फैब्रिक को अच्छे से सीधी तरफ पलट लेंगे तो हमें इस पर एक टॉप स्टिचिंग लगानी है। तो हम ये सिलाई बिल्कुल पट्टी के किनारों पर लगाएंगे। तो हम बहुत ही ध्यान से पूरे पट्टी पर एक सीधी सिलाई लगा लेंगे। देखिए कुछ ऐसे टॉप स्टिचिंग लगाने से यहाँ जो हमारा फैब्रिक है वो दोबारा से पीछे की तरफ नहीं जाएगी और हमारा जो design है वो भी बिल्कुल फिनिशिंग के साथ रेडी होगा। और सिलाई कंप्लीट करने के बाद अब हम यहाँ दूसरे तरफ के भी किनारों को आ, बिल्कुल पेस्टिंग पेपर के साथ साथ ही देखिए इस तरीके से फोल्ड करेंगे और इसे हल्के हल्के हाथों से प्रेस कर लेंगे ताकि जो हमारा फैब्रिक है वो सही तरीके से फोल्ड हो जाए। और फोल्ड हुए फैब्रिक को हम देखिए कुछ ऐसे अंदर की तरफ डालेंगे और इस पर एक सिलाई लगाएंगे। तो ये भी सिलाई हमें बिल्कुल इसके किनारों पर ही लगानी है। तो हमें यह फैब्रिक को बिल्कुल हल्के हाथों से पकड़ना है और इस पर सिलाई लगानी है। हमें यह फैब्रिक को बिल्कुल भी खींचना नहीं है, इससे हमारे फैब्रिक पर बल पड़ जाएगा, जिससे जो हमारा design है वो दिखने में बिल्कुल सही नहीं लगेगा। तो हम यह बिल्कुल हल्के हाथों से फैब्रिक को फोल्ड करते हुए इस पट्टी को अच्छे से रेडी कर लेंगे। और इसके बाद अब हम यहाँ छोटे साइज़ में pearl को लेंगे और इस pearl को हमें यहाँ पट्टी में सुई धागे की मदद से अटैच करना है। तो इसके लिए मैं सबसे पहले पट्टी को आगे की तरफ से दो इंच को खाली छोड़ते हुए हम यहाँ पहले एक जगह पर सुई धागे से अच्छे से गांठ लगा लेंगे और फिर हम यहाँ सुई धागे में तीन मोती को लेंगे सबसे पहले। और देखिए इस तरीके से हमें यह मोती को पट्टी में अटैच करना है। देखिए इस तरीके से। तो जहाँ हमने सबसे पहले गांठ लगाई थी उससे हम लगभग हाफ इंच की गैपिंग पर इस तरीके से हमें दूसरा गांठ लगाते हुए तीनों मोतियों को ऐसे पट्टी में अटैच कर लेना है। और गांठ लगाने के लिए हम यहाँ लास्ट वाले मोती से सुई धागे को गुजारते हुए ही इस पर गांठ लगाएंगे। इससे जो हमारा design है वो सही तरीके से पक्का हो जाएगा। और फिर हम दोबारा से यहाँ दो मोती लेंगे और पहले की तरह ही हम हाफ इंच की गैपिंग पर गांठ लगाते हुए ऐसे मोतियों को अटैच करते जाएंगे। और इसी तरीके से हम यहाँ दो दो मोती लेते हुए अपने पूरे पट्टी पर इस तरीके से मोतियों को अच्छे से अटैच करेंगे। तो देखिए मैंने यह पूरे पट्टी पर मोतियों को अच्छे से अटैच कर लिया है। अब हम अपने मेन sleeve को लेंगे। तो मैंने यह sleeve की मोहरी को पहले से ही फोल्ड करके रखा है। अब हम यहाँ पट्टी और sleeve को दोनों को अच्छे से बराबर करते हुए इस तरीके से रखेंगे और जहाँ से हमने मोती लगाना स्टार्ट किया है वहाँ हम चौक से निशान लगा लेंगे और यहाँ पर हम सुई धागे की मदद से पहले हम गांठ लगा लेंगे।
और pearl के मदद से ही हम यह पट्टी और sleeve को दोनों को आपस में अटैच करेंगे। तो इसके लिए हमें सबसे पहले एक pearl को लेना है और देखिए इस तरीके से पट्टी के जो ऊपर की तरफ मोती है उससे हम सुई धागे को गुजारेंगे और दोबारा से हम यहाँ एक मोती को लेंगे और इस मोती को हम अपने मेन sleeve में टाँक लेंगे। देखिए इस तरीके से। इससे जो हमारा मेन sleeve है और पट्टी है दोनों आपस में मोती की वजह से अच्छे से अटैच हो जाएंगी। और ऐसे ही हमें एक एक मोती को लेते जाना है और इन दोनों के बीच में हमें मोतियों को अच्छे से अटैच करते जाना है, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। तो देखिए इस तरीके से हम इन दोनों के बीच में मोती को अटैच करेंगे और ऐसे ही हम अपने मेन sleeve को मोती के मदद से पट्टी में अच्छे से जॉइंट कर लेंगे। और इसके साथ ही जो हमारा Sleeve design है वो बनकर रेडी हो गया है। आप इस design को अपने ट्राउज़र या फिर प्लाजो पैंट के बॉटम में भी रेडी कर सकते हैं, उस पर भी ये design बहुत ही खूबसूरत लगेगा। और इस तरीके से हमें अपने स्लीव्स की फ़िटिंग कर लेनी है और ये जो हमारा sleeve है वो बनकर रेडी हो जाएगा। अगर आपको ये Sleeve design की वीडियो पसंद आई हो तो आप मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके पास वाले बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें। Thanks for watching.